Jharokha channel में हम आपका एक बार फिर से स्वागत करते हैं। हमने UPSC, NET, राज्यों की सिविल परीक्षाओं और विभिन्न विश्वविद्यालयों के पाठ्यक्रमों को ध्यान में रखते हुए हिंदी साहित्य की रचनाओं की व्याख्याओं के वीडियो बनाए हैं। इनका लेखन प्रसिद्ध साहित्यकार और जाने माने अध्यापक श्री राजेंद्र चंद्रकांत राय ने किया है। इस बार हम आपके लिए कवि Suryakant Tripathi Nirala की विख्यात कविता Ram Ki Shakti pooja का दूसरा भाग लेकर हाजिर हुए हैं। इसके पहले भाग में हमने कविता के परिप्रेक्ष्य, पृष्ठभूमि और सारांश के साथ पद क्रमांक एक से पद क्रमांक पांच तक की व्याख्याएं भी की हैं। हमने पूरी कविता को छोटे छोटे अंशों में बांटकर उन्हें पद क्रमांक दे दिए हैं। हमने ऐसा इसलिए किया है ताकि इस लंबी कविता को इत्मीनान के साथ समझा जा सके। इस बार हम पद क्रमांक छह से लेकर पद क्रमांक पंद्रह तक की व्याख्या कर रहे हैं। तो आइए प्रस्तुत है पद क्रमांक छह, पद क्रमांक छह।
सिहरा तन, क्षण भर भूला मन, लहरा समस्त, हर धनुर्भंग को पुनर्वार ज्यों उठा हस्त, फूटी स्मृति सीता ध्यान लीन राम के अधर, फिर विश्व विजय भावना हृदय में आई भर, वे आए याद दिव्यशर अगणित मंत्रपूत, फड़का पर नभ को उड़े सकल ज्यों देवदूत, देखते राम, जल रहे शलभ ज्यों रजनीचर, ताड़का, सुबाहु, बिराध, शिरस्त्रे, दूषण, खर, फिर देखी भीम मूर्ति आज रण देखी जो, आच्छादित किए हुए सम्मुख समग्र नभ को, ज्योतिर्मय अस्त्र सकल बुझ बुझ कर हुए क्षीण, पा महानिलय उस तन में क्षण में हुए लीन, लक्षण का कुल हो गए अतुल बल शेष शयन, खिंच गए दृगों में सीता के राममय नयन, फिर सुना हंस रहा अट्टहास रावण खल खल, भावित नयनों से सजल गिरे दो मुक्तादल।
अब हम इस पद में आए हुए कठिन शब्दों के शब्दार्थों को भी जान लेते हैं। हर याने शिव, पुनर्वार याने दोबारा, मंत्रपूत याने मंत्रों से पवित्र, भीम याने भयानक, ज्योतिर्मय याने अग्नि से युक्त, महानिलय याने अत्यंत विशाल। अब हम इस पद का संदर्भ जानेंगे। यह कविता Suryakant Tripathi Nirala जी के कविता संग्रह राग विराग में संकलित लंबी कविता Ram Ki Shakti pooja से अवतरित है और इसका प्रसंग इस प्रकार होगा। सीता की छवि से श्री राम को अपने पराक्रम का स्मरण हो रहा है। और अब चलिए व्याख्या करते हैं। सीता की छवि ने श्री राम को रोमांचित कर दिया। उनके हाथ इस तरह से उठ गए जैसे शिव के धनुष को वे दोबारा तोड़ना चाहते हों। श्री राम के होठों पर मुस्कान आ गई, मानो उनके अंदर आशा जाग गई हो। हृदय में विश्व विजय का भाव भर गया। उन्हें अपने उन असंख्य बाणों की याद आ गई जो मंत्रों से सिद्ध किए गए हैं। ये वही बाण हैं जो आकाश में देवदूतों की तरह उड़ते हैं। श्री राम को स्मरण हुआ कि उनके बाणों के कारण ताड़का, सुबाहु, विराध, निशिरा, दूषण, हर आदि राक्षस पतंगों की भांति उड़ और जल गए थे। तत्पश्चात उन्हें उस विशाल मूर्ति का स्मरण आया, जिसे उन्होंने आज रण में देखा था, जो अपने आकार से संपूर्ण आकाश को ही ढंके ले रही थी। उससे टकराकर श्री राम के समस्त बाण नष्ट हो रहे थे। वे सारे के सारे बाण उस प्रलय मूर्ति में क्षण मात्र की अवधि में ही जा समाये थे। इस दृश्य को देखकर ही श्री राम अपनी पराजय की आशंका से विचलित हो गए थे। उनकी आँखों में सीता के वे नयन झांकने लगे, जिनमें श्री राम की छवि व्याप्त थी। वे इस बात के लिए चिंतित हो गए कि क्या अब वे अपनी उस प्रिया को कभी नहीं पा सकेंगे। फिर उन्हें रावण का खलखल करने वाला चिजय गर्व से युक्त अट्टहास सुनाई दिया था। अतिरेक में उनकी आँखों से आँसू रूपी मोती ढलक पड़े। अब हम इस पद के उन तत्वों के बारे में जानेंगे जिनसे कविता का सौंदर्य बढ़ता है, यानी पद की पद सुषमा को पहचानेंगे। इन पंक्तियों में उपमा अलंकार है, जो उठा हस्त, उड़े जो देवदूत, जो पतंग। इसके अलावा पद में अनुप्रास, दृष्टांत, पुनरुक्ति, प्रकाश और मानवीकरण अलंकार भी है। इन पंक्तियों में रूपक अलंकार है। तन महानिलय में इन पंक्तियों में विरोधाभास अलंकार है। शंकाकुल, अतुल बल, शेषनयन। पद में वीर, रौद्र व श्रृंगार रस है। पद में ओज व माधुर्य गुण है। कवि ने तत्सम सामासिक शैली को अपनाया है। पद की विशेषताएँ इस प्रकार हैं। पहला, श्री राम के मानसिक अंतर्द्वंद्व का चित्रण हुआ है। दूसरा, प्रकृति का उद्दीपन रूप में चित्रण किया गया है। और अब पद क्रमांक सात पर आते हैं।
बैठे मारुति देखते राम चरणारविंद, युग अस्ति नास्ति के एक रूप, गुणगण अनिंद्य, सधना मध्य भी साम्य वाम कर दक्षिण पद, दक्षिण करतल पर वाम चरण, कपिवर गदगद पा सत्य सच्चिदानंद रूप, विश्राम धाम, जपते सभक्ति अजपा विभक्त हो राम नाम, युग चरणों पर आपड़े अस्तु वे अश्रु युगल, देखा कपि ने चमके नभ में ज्यों तारादल, ये नहीं चरण राम के, बने श्यामा के शुभ, सोहते मध्य में हीरक युग यादो कौस्तुभ, टूटा बेहतार ध्यान का, स्थिर मन हुआ विकल, संदिग्ध भाव की उठी दृष्टि, देखा अविकल बैठे वे वही कमल लोचन, पर सजल नयन, व्याकुल व्याकुल कुछ चिर प्रफुल्ल मुख निश्चेतन।
अब हम इस पद में आए हुए कठिन शब्दों के शब्दार्थों को भी जान लेते हैं। कि नास्ति याने है या नहीं है, विश्राम धाम याने मुक्तिलोक, कौस्तुभ याने एक विशेष प्रकार की मणि। अब संदर्भ जान लीजिए, संदर्भ पूर्वानुसार ही होगा। आइए प्रसंग करते हैं। सीता स्मृति में डूबे हुए श्री राम को हनुमान विह्वलतापूर्वक देख रहे हैं और अब प्रस्तुत करते हैं व्याख्या। हनुमान श्री राम के निकट बैठकर उनके चरण कमलों को देख रहे हैं। वे अपनी गुण गरिमा के कारण उस समय अनुपम शोभा से युक्त थे। उनके वे दो चरण ही अस्ति और नास्ति दोनों का ही स्वरूप थे।
वे साधक का बोध कराते थे। ऐसा सोचकर हनुमान ने श्री राम को देखा। उस समय उनका बायां हाथ दाहिने पैर पर और दाईं हथेली पर बायां पैर रखा हुआ था। हनुमान श्री राम के इस स्वरूप को देखकर भाव विह्वल हो गए। श्री राम की इस मुद्रा में उन्होंने सच्चित आनंद स्वरूप और परम ब्रह्म की अनुभूति प्राप्त की। श्री राम का स्वरूप हनुमान के लिए मुकलिक बन गया था। वे भक्ति भावना के साथ द्वैत मूलक उपासना में तल्लीन हो गए। यद्यपि वे ब्रह्म और जीव की अभिन्नता के कारण श्री राम से पृथक नहीं थे, फिर भी उनसे भिन्न होकर द्वैत मूलक भक्ति में डूब गए थे। हनुमान ने देखा कि श्री राम के चरणों पर उनकी वेदनामयी आंखों से आंसू टपक पड़े हैं। तब हनुमान को लगा कि जैसे आसमान में तारों का कोई समूह ही अचानक चमक उठा हो, उन्हें श्री राम के चरण, कालिका के चरण ही प्रतीत होते हैं। उनके आंसू कौस्तुभ मणि के समान लगते हैं। फिर हनुमान की तल्लीनता टूटती है और तब वे विकल हो जाते हैं। उनके मन में संदेह उत्पन्न हो जाता है। वे अपनी आंखों को उठाकर ऊपर की ओर देखते हैं। कमल नयन श्री राम को निश्चल भाव में विराजमान पाते हैं, परंतु उनकी आंखों में आंसू उमड़ रहे हैं। सदैव प्रसन्न रहने वाला उनका मन व्याकुल और कुम्हलाया हुआ है। व्याख्या के बाद अब देखते हैं पद का। पद सौष्ठव इस पद में रूपक, अनुप्रास, उपमा, पुनरुक्ति प्रकाश और मानवीकरण अलंकारों का प्रयोग हुआ है। इन पंक्तियों में संदेह अलंकार है पहला, ई नास्ति दूसरा, हीरक युग या दो कौस्तुभ। इन पंक्तियों में विरोधाभास अलंकार है पहला। जपते सभक्ति अजपा विभक्त हो राम नाम दूसरा, टूटा वह तार ध्यान का, स्थिर मन हुआ विकल तीसरा, व्याकुल व्याकुल कुचिर प्रफुल्ल मुख निश्चेतन। इस पंक्ति में अपनहुति अलंकार है। ये नहीं चरण राम के, बने श्यामा के शुभ, पद में शांत रस है, प्रसाद गुण है, तत्सम सामासिक शैली है। पद की विशेषता हनुमान की दास्य भाव वाली भक्ति का चित्रण हुआ है। और अब प्रस्तुत करते हैं पदार्थ।
ये अश्रु राम के आते ही मन में विचार, उद्वेल हो उठा शक्ति खेल सागर अपार, हो श्वसित पवन उनचास। पिता पक्ष से तुमुल, एकत्र वक्ष पर बहा वाष्प को उड़ा अतुल। शत घूर्णावर्त तरंग भंग, उठते पहाड़, जल राशि राशि, जल पर चढ़ता खाता पछाड़, तोड़ता बंध प्रतिसंध धरा हो स्फीत वक्ष। दिग्विजय अर्थ प्रतिपल समर्थ बढ़ता समक्ष, शतवायु वेग बल, डूबा अतल में देश भाव, जलराशि विपुल मथ मिला अनिल में महाराव, वज्रांग तेज घन बना पवन को महाकाश पहुंचा, एकादश रुद्र क्षुब्ध कर अट्टहास।
इस पद के शब्दार्थ इस प्रकार हैं, उद्वेल यानी उत्तेजित, शक्ति खेल सागर यानी शक्ति के साथ खेल करने वाले समुद्र जैसे अथा हनुमान। पवन उनचास यानी प्रलय के समय चलने वाले पवन के प्रकार, तुमुल यानी भयंकर, शतघूर्णावर्त यानी सैकड़ों चक्कर लगाते हुए, प्रतिसंध यानी प्रत्येक सीमा, फीत वक्ष यानी चौड़ा वक्ष, महाराव यानी भीषण जयघोष, संदर्भ पूर्वानुसार। प्रसंग इस तरह रहेगा, इस पद में श्री राम को शक्ति का क्लेश होने के कारण हनुमान शक्ति से प्रतिशोध लेने का निश्चय करते चित्रित किया गया है। और अब करेंगे व्याख्या श्री राम की आंखों में आंसू का आभास मात्र ही पाकर। समुद्र जैसे अथा बल वाले हनुमान उत्तेजित हो उठे। इसी उत्तेजना से उत्प्रेरित होकर उनके पिता मरव मरव की ओर से प्रलयकाल के उनचास पवन चलने लगे। समुद्र की विराट छाती पर जमा वाष्प राशि को उन पवनों ने उड़ा दिया। वह वाष्प राशि बादल बनकर सैकड़ों चक्कर लगाने लगी। लहरें पहाड़ों की तरह उठती और पछाड़ खाकर गिरने लगी। पानी का यह था प्रवाह पृथ्वी का सीना तोड़कर सागर के हृदय को और भी विशाल बनाने लगा। सागर शक्तिशाली होकर दिग्विजय के लिए निरंतर आगे बढ़ने लगा, अर्थात समुद्र मर्यादाहीन हो गया। सब ओर जल ही जल दिखाई देने लगा। भूमि कहीं पर भी दिखाई नहीं दे रही थी। जल राशि को मत्ती हुई वायु भयानक घोष भी करने लगी। इस प्रकार का दृश्य उपस्थित हो जाने पर वज्र जैसे अंगों वाले और एकादश रुद्र के अवतार हनुमान क्रोध में आकर अट्टहास करने लगे। इससे वायुवेग और भी भयावह होकर महाकाश में जा पहुंचा। और अब पद सुषमा पद में मानवीकरण अलंकार का प्रयोग हुआ है। इस पंक्ति में रूपक अलंकार है। एकादश रुद्र शब्द कर अट्टहास पद में रौद्र रस है, ओज गुण है, भाषा में नाद सौंदर्य है, तत्सम सामासिक शैली अपनाई गई है। पद की विशेषता प्रकृति के भयानक स्वरूप का आलंबन रूप में चित्रण हुआ है। अब प्रस्तुत करते हैं पद नौ।
रावण महिमा श्यामा विभावरी, अंधकार यह रुद्र राम पूजन प्रताप तेजा प्रसार। उस ओर शक्ति शिव की जो दशस्कंध पूजित, इस ओर रुद्र वंदन जो रघुनंदन कूजित। करने को ग्रस्त समस्त व्योम कपि बड़ा अटल, लख महानाश शिव अचल, हुए क्षण भर चंचल। श्यामा के पद तल भार धरण हर मंद्र स्वर, बोले संबरो देवी निज तेज। नहीं वानर यह नहीं हुआ श्रृंगार युग्मगत, महावीर अर्चना राम की मूर्तिमान अक्षय शरीर चिर ब्रह्मचर्य रत, ये एकादश रुद्र धन्य। मर्यादा पुरुषोत्तम के सर्वोत्तम अनन्य लीला सहचर दिव्य भावधर, इन पर प्रहार करने पर होगी देवी तुम्हारी विषम हार। विद्या का ले आश्रय इस मन को दो प्रबोध, झुक जाएगा कपि निश्चय होगा दूर रोध।
आइए पद के शब्दार्थ करते हैं। सस्कन पूजित यानी रावण द्वारा पूजित, प्रताप यानी ऐश्वर्य, अग्नि, कूजित यानी कीर्तित, यशवर्धित, मंद्रस्वर यानी मेघ की तरह गंभीर वाणी, संवरो यानी रोको, श्रृंगार युग्म गत यानी प्रेमिका से आलिंगनबद्ध, दिव्य भावधर यानी अलौकिक भावनाओं से युक्त, प्रबोध यानी ज्ञानोपदेश, संदर्भ पूर्वानुसार। प्रसंग इस तरह लिखा जाएगा। हनुमान जी का आकाश में जाकर देखना कि कौन सी शक्ति रावण का कवच बनी हुई है। पद की व्याख्या यूं होगी, हनुमान ने महाकाश में जाकर देखा कि वहां पर रावण की महिमा को बनाए रखने वाली, रात्रि के अंधकार जैसी वर्ण वाली स्वयं महाशक्ति ही थी। दूसरी ओर अपने स्वामी श्री राम के तेजस और प्रताप की अग्नि को प्रसारित करने वाले रुद्र रूप हनुमान हैं। उस तरफ रावण द्वारा पूजित शिव शक्ति थी और इस तरफ राम द्वारा उच्चरित शिव वंदना थी। इसी बल से हनुमान पूरे आकाश को निगलने का साहस प्राप्त कर रहे थे। संभावित महाविनाश का आभास पाकर अचल शिवजी भी एक क्षण के लिए चंचल हो उठे। काली के चरणों का भार धारण करने वाले शिव मंद स्वर में बोले, हे देवी, अपने तेज को रोको। यह मात्र वानर ही नहीं है, यह वह है जिसने कभी भी काम पीड़ित होकर किसी स्त्री के अपने प्रेम पाश में नहीं बांधा। यह तो महावीर है, वह तो श्री राम की अखंड अर्चना ही है जिसने यह वानर वाला शरीर धारण किया है। यह अखंड ब्रह्मचारी है, वह एकादश रुद्र के समान धन्य है, वह उन्हीं का अवतार है। ये मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम के एकनिष्ठ अनन्य भक्त हैं, उनके लीला सहचर है, दिव्य भावों के धारण करता है। हे देवी, उन पर प्रहार करने से तुम्हारी पराजय ही होगी। यही उचित कि तुम इस समय विद्या का आश्रय लेकर इन्हें ज्ञान प्रदान करो। वानर हनुमान तब स्वयं ही झुक जाएंगे और तुम्हारी बाधा दूर हो जाएगी। अब इस पद का पद लालित्य जान लेते हैं। इन पंक्तियों में रूपक अलंकार है। रावण महर्मा श्यामा विभावरी अंधकार, यह रुद्र राम पूजन प्रताप तेजा प्रसार, इस पंक्ति में विरोधाभास अलंकार है। अचल चंचल, इस पंक्ति में अपनहुति अलंकार है। नहीं वानर पद में करुण और शांत रस है, माधुर्य गुण है, भाषा में नाद सौंदर्य है, तत्सम सामासिक शैली अपनाई गई है। पद की विशेषता हनुमान के तेजोमय व्यक्तित्व का सबल चित्रण किया गया है। अब पद क्रमांक 10 लेते हैं।
कह हुए मौन शिव पतन तने में भर विस्मय, सहसा नभ से अंजनारूप का हुआ उदय। बोली माता तुमने रवि को जब लिया निगल तब नहीं बोध था तुम्हें, रहे बालक केवल। यह वही भाव कर रहा तुम्हें व्याकुल रह रहे। यह लज्जा की है बात की माँ रहती सह सह। यह महाकाश है जहाँ वास शिव का निर्मल। पूछते जिन्हें श्रीराम उसे ग्रसने को चल, क्या नहीं कर रहे तुम अनर्थ।
सोचो मन में, क्या दी आज्ञा ऐसी कुछ श्री रघुनंदन ने, तुम सेवक हो, छोड़कर धर्म कर रहे कार्य, क्या असंभाव्य हो यह राघव के लिए धार्य। कपि हुए नम्र, क्षण में माता छवि हुई लीन, उतरे धीरे धीरे गह प्रभु पद हुए दीन। अब दसवें पद के शब्दार्थ करते हैं, धार्य धारण किया हुआ।
पद का संदर्भ पूर्वानुसार ही होगा। प्रसंग इस तरह होगा, शिव जी के अनुरोध पर शक्ति का मातृ रूप में प्रकट होना। और अब पद की व्याख्या करते हैं। इतना कहकर शिव जी चुप हो गए। हनुमान जी ने अचरज से देखा कि आकाश में उनकी माता प्रकट हो गई है। अंजना माता ने उनसे कहा, जब तुमने सूर्य को निगल लिया था तब तो तुम निरे बालक ही थे, तब तुम्हें उचित अनुचित का ज्ञान न था। वही लड़कपन अब भी तुम्हें परेशान कर रहा है। तुम्हारी ऐसी उद्दंडताओं के कारण ही मैं लज्जित होती रहती हूँ। क्या तुम चाहते हो कि मैं आजीवन लज्जित ही होती रहूं? यह महाकाश है जहां पर तुम्हारे आराध्य श्री राम द्वारा पूजित शिव जी निवास करते हैं। तुम्हारा उसी को निगलने का प्रयास क्या सर्वथा अनुचित कार्य नहीं है? जरा अपने मन में विचार तो करो, क्या श्री राम ने तुम्हें ऐसा करने की आज्ञा दी है? ऐसा करके तुम सेवक धर्म का ही परित्याग कर रहे हो। क्या श्री राम तुम्हारे इस अनुचित कार्य को स्वीकार करेंगे? माता के ऐसे वचनों को सुनने के बाद वानर हनुमान में उसी समय अत्यंत विनीत भाव आ गया। तब अंजना माता का रूप धरकर प्रकट होने वाली शक्ति वहां से लुप्त हो गई। हनुमान तीव्र गति से धरती पर आए और बड़े ही दीन भाव से अपने स्वामी श्री राम के चरणों को अपने दोनों हाथों में कह लिया। पद सौंदर्य देखिए, पद में पुनरुक्ति प्रकाश और रूपक अलंकार है। इस पंक्ति में वक्रोक्ति अलंकार है। क्या नहीं कर रहे तुम अनर्थ, सोचो मन में, क्या दी आज्ञा ऐसी कुछ श्री रघुनंदन ने। इस पंक्ति में स्वभावोक्ति अलंकार है। तुम सेवक हो, छोड़कर धर्म कर रहे कार्य, क्या असंभाव्य हो यह राघव के लिए धार्य। कपि हुए नम्र, क्षण में माता छवि हुई लीन, उतरे धीरे धीरे गए प्रभुपद हुए दीन। पद में करुण, वात्सल्य और शांत रस है। प्रसाद और माधुर्य गुण है। भाषा में नाद सौंदर्य है। तत्सम सामासिक शैली का प्रयोग किया गया है। पद की विशेषता, हनुमान के मानसीय अंतर्द्वंद्व का चित्रण किया गया है। तो यह था Ram Ki Shakti pooja कविता के छठवें से दसवें पद तक की व्याख्या वाला दूसरा भाग। कृपया इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।